अस्सलाम welcome back to my channel. उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी होममेड mixnimko, जो कि इसके टोटल फोर स्टेप हैं। सबसे पहले हमने स्टेप वन करना है और स्टेप वन के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो ये हैं। दाल माश ली है हमने वन कप, दाल चना वन कप, काबली चना वन कप। इन तीनों दालों को आपने सात से आठ घंटे के लिए भिगो के रख देना है। मूंगफली ली है हमने स्किन के साथ एक कप, बादाम लिए हैं वन फोर कप, किशमिश ली है वन फोर कप। इन दालों को जब आपने भिगो के रखना है तो सबसे पहले इसके अंदर मीठा सोडा वन टीस्पून डाल देना है और इसको गीला करके रखना है। उसके बाद आपने तकरीबन चार से पाँच दफ़ा पानी से निकाल के और इसको अच्छी तरह खुश्क कर लेना है और खुश्क इतना करना है कि हाथ के साथ पानी बिल्कुल भी ना लगे। ऑयल जैसा कि पैन में मैंने रख दिया है, हीट अभी जो है वो इतनी है कि ऑयल गर्म हो जाएगा और जब गर्म हो जाएगा तो हम नॉर्मल हीट पे इसको कर देंगे। अभी नॉर्मल हीट पर है और इसको आपने किसी भी छानने में डाल के कर लेना है। छानने में डालने की रीज़न ये है कि जब आप फ्राई करेंगे तो उस पॉइंट पे ये जलेंगे भी नहीं और बहुत अच्छे तरीके से फ्राई और क्रिस्पी भी हो जाएंगे। तो दो से तीन मिनट लगेंगे नॉर्मल फ्लेम पे इसको फ्राई करने में। तो इस तरीके से जब हम फ्राई कर लेंगे तो इसको किसी भी अखबार में या किसी भी पेपर में आप डाल के इसका ऑयल निकाल लें और अच्छे तरीके से इसको ड्राई कर लें। जैसा कि चने फ्राई हो चुके हैं, इस पॉइंट पे हम निकाल लेते हैं और निकालने के बाद आप किसी भी पेपर में इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो ऑयल जो इसके साथ होगा वो ड्राई हो जाएगा। और अगेन इसी तरीके से हम दाल चना फ्राई कर लेते हैं। एक दफ़ा निकालने के बाद आप हीट इसकी हाई कर दें और जब ऑयल गर्म हो जाए तो आप दोबारा इसकी हीट नॉर्मल कर दें। आपने हीट नॉर्मल ही रखनी है और इसको दो से तीन मिनट के लिए आपने सेम इसी तरीके से फ्राई कर लेना है। और जब आप फ्राई कर लेंगे तो इसकी एक आवाज़ आनी है आपको, जो कि आपको पता चल जाएगी कि क्रिस्पी भी हो चुके हैं और फ्राई भी हो चुके हैं। तो उस पॉइंट पे आप ऐसे निकाल सकते हैं, जैसा कि ये भी फ्राई हो चुकी है। अगेन सेम वही प्रोसेस है, हम दाल माश कर लेते हैं। तो दाल माश को भी हम इसी तरीके से कर लेते हैं। बेस्ट ये है कि आपके पास कोई सा भी छान ना हो तो आप इस तरीके से उसके अंदर रख कर फ्राई करेंगे। एक तो निकालने में भी आसानी हो जाएगी और फ्राई करने में भी आसानी हो जाएगी। और अगर आपने ऐसे ही सेम किसी पैन के अंदर डाल लिया तो वो दाल सारी क्रिस्पी भी नहीं होगी और जलने का भी प्रॉब्लम होगा। तो जो हम अभी करने लगे हैं मूंगफली फ्राई, तो आपने ये बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम के लिए नहीं रखनी, आपने डालना और निकालने वाला काम करना है। और हीट आपने बिल्कुल नॉर्मल रखनी है क्योंकि मूंगफली ऑलरेडी फ्राई हुई होती है, तो इसको ज़्यादा आपने फ्राई बिल्कुल भी नहीं करना। तो इसको हम निकाल लेते हैं अब। सेम इसी तरीके से जो बादाम हैं हम उनको भी फ्राई करेंगे और किशमिश जो है वो आपने बिल्कुल भी फ्राई नहीं करनी। अब हम इसको भी निकाल लेते हैं।
बहुत ही आसान सी ये रेसिपी है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। और इस तरीके से ऑयल इसका निकाल लिया है और इसको भी डाल लेते हैं किसी भी बर्तन में। अब सेम इसी तरीके से जैसा कि फ्राई हो चुके हैं, अब हम इसको भी निकाल लेते हैं। और अब हमने करना है स्टेप टू। स्टेप टू के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो ये हैं। ऑयल लिया है हमने हाफ़ कप जो कि हमने नीम गरम लिया है। आप इस पॉइंट पे ऑयल को गरम कर लें। अजवाइन ली है वन टीस्पून, नमक लिया है वन टीस्पून, मीठा सोडा लिया है वन टीस्पून। आपने ये चीज़ें जो नमक और मीठा सोडा है ऑयल के अंदर ऐड कर लेना है और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। जब ये अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएगा तो इसके अंदर एक कप आपने पानी ऐड कर लेना है और वो ऐड करने के बाद आप अगेन इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। इसके लिए हमें चाहिए दो कप बेसन। बेसन को आप किसी भी बर्तन में डाल लें और डालने के बाद ये जो हमने ऑयल और पानी का मिक्सचर बनाया हुआ है आपने इसको ऐड करना है इसके अंदर। और इस पॉइंट पे आपने जो मीठा सोडा और अजवाइन है वो डाल के बेसन को अच्छे तरीके से इन चीज़ों के साथ मिक्स कर लें। आप इस पॉइंट पे इसको थोड़ा सा मिक्स करने के बाद हाथ की मदद से जैसे आटा गूंथते हैं इस तरीके से भी एक से दो मिनट के लिए कर सकते हैं। इस तरीके से आप हाथ से मिक्स कर लें। पापड़ी बना रहे हैं, इसका मिक्सचर ज़्यादा थिक था तो मैंने तकरीबन हाफ कप पानी डाल के इसको थोड़ा थिन कर लिया है। इस तरीके से ऑयल गर्म है और आप कोई सा भी सांचा यूज़ कर सकते हैं। सांचा यूज़ करने के बाद फोक की मदद से चाहें या फिर कोई स्पून आप यूज़ करना चाहें या स्पैचुला इस तरीके से प्रेस करते जाएंगे तो ये पापड़ी आपकी बनती जाएगी। और हीट आपने नॉर्मली रखनी है, हाई हीट आपने बिल्कुल भी नहीं करनी। इस तरीके से डालने के बाद आपने चम्मच चलाना है और जब ये लाइट गोल्डन सी हो जाएंगी तो आपने निकाल देनी है। पापड़ी तैयार हो चुकी है, अब हम इसे निकाल लेते हैं। और इस तरीके से अगर आप चाहें तो इस रेसिपी को फॉलो कर सकते हैं और बना सकते हैं। अगर आप ये निमको के अंदर ना भी ऐड करें तो आप ऐसे भी बना के इसको खा सकते हैं। ये बहुत ही मज़े की लगती हैं। तो ये बहुत ही क्रिस्पी हैं। I hope आपको अच्छी लगी होंगी। सब इंग्रेडिएंट्स तैयार हो चुके हैं। इस पॉइंट पे आपको जो स्टेप थ्री बताना है वो है चटपटा मसाला जो कि निमको के अंदर हमने ऐड करना है। उसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो ये हैं। हाफ टी स्पून नमक लिया है जो कि पहले भी ऐड है तो इस वजह से हम कम कर रहे हैं। वन टीस्पून लाल मिर्च, वन टीस्पून गरम मसाला जो कि पिसा हुआ है और वन टीस्पून चाट मसाला। इन सब चीज़ों को आपने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। अब एक बड़ा सा बाउल लेंगे जिसके अंदर हम बाकी सब इंग्रेडिएंट्स ऐड कर लेंगे। इनको ऐड करने के बाद आप अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। सबसे पहले डाल लेते हैं चना, पापड़ी, इसके बाद आप डाल लें निमको, जो भी चीज़ें डालना चाहें आपकी अपनी चॉइस है, इस तरीके से डाल लें। और ये बादाम है और जो किशमिश और गिरी है वो आपने बिल्कुल भी फ्राई नहीं करनी। अब डाल लेते हैं दाल माश, ये भी डाल दें, और दाल चना, ये सारी चीज़ें डाल दें। और ड्राई फ्रूट्स जो आपके पास अवेलेबल हों आप डाल सकते हैं और अगर ना हो तो कोई मसला नहीं है, इस पॉइंट पे आप इसको स्किप कर सकते हैं। अब हम इनको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं कि सारी जो दालें हैं वो अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएं। जब मिक्स हो जाएंगी तो इसके अंदर आपने लास्ट पे जो चटपटा मसाला बनाया है वो ऐड करना है और वो ऐड करके आपने अच्छे तरीके से मिक्स करना है कि सब निमको के साथ अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। इस तरीके से ये डाल सकते हैं। बहुत ही कम बजट में आप घर पर बना सकते हैं निमको और बना के आप इसे एक मंथ तक एंजॉय कर सकते हैं और ऐसे किसी भी जार में डाल के आप इसको सेव कर सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जो लोग चैनल पर न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही दिए बेल आइकन को प्रेस कर लें। उससे ये होगा कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। मुझे दीजिए इजाज़त, मिलूँगी आपको एक नई वीडियो के साथ। खुदा हाफिज़।